दोस्तों आप जो देख रहे हैं ये इंडिकेटर, ये livguard का बैटरी है हमारा, जो 18 मंथ्स की वारंटी में है। और इसका मॉडल दोस्तों LGM fo AR बत्तीस आर.
ऊपर साइड में
दोस्तों ये इंडिकेटर किस लिए दिया रहता है?
आज हम इसके बारे में जानेंगे।
दोस्तों इसमें तीन ऑप्शन होते हैं, ओके, चार्ज और चेक। बैटरी में दोस्तों डिजिटल वाटर रिफिलिंग के दौरान
बैटरी चार्ज है या डिस्चार्ज है देखने के लिए
ये इंडिकेटर का यूज किया जाता है। अगर हमारी बैटरी में डिजिटल वाटर कम हो जाता है तब हम इसमें वाटर फिलअप करते हैं। इस इंडिकेटर की हेल्प से हम जान पाते हैं हमारी बैटरी में वाटर है या नहीं है। इसमें तीन ऑप्शन हैं। दोस्तों इन तीनों इंडिकेटर को डिटेल से दोस्तों फर्स्ट वाला इंडिकेटर दो जो कि रेड कलर का और बीच में पॉइंटर वाइट कलर का है, इसका मतलब होता है बैटरी में दोस्तों डिजिटल वाटर कम है, हमें अपनी बैटरी को रिफिलिंग करना पड़ेगा।
समझते हैं।
दूसरा ऑप्शन चार्ज का है, जिसका सिंबल दोस्तों वाइट कलर का और बीच में पॉइंटर रेड कलर का है, इसका मतलब दोस्तों हमारी बैटरी चार्ज नहीं है।
हमें अपनी बैटरी को चार्ज करना है।
और तीसरा ऑप्शन दोस्तों ग्रीन कलर का इंडिकेटर है और जिसमें पॉइंटर रेड कलर का, इसका मतलब दोस्तों हमारी बैटरी ओके कंडीशन में है। तो हम इस बैटरी को देखते हैं अब ये कौन सी कंडीशन में है। दोस्तों आप इसको ध्यान से देखिएगा। अभी दोस्तों हमारा बैटरी का जो सिंबल है वो वाइट कलर का जल रहा है। दोस्तों मैं इस इंडिकेटर को बाहर निकाल के देखता हूँ। ये इसका दोस्तों एक सॉकेट कटा हुआ है। इस सॉकेट में हमें इस साइज का मेल किसी भी कॉइन्स का यूज़ कर सकते हैं। एंटी क्लॉकवाइज घुमाना है और ये हमारा दोस्तों बाहर निकल आएगा। दोस्तों इसको हमने बैटरी से बाहर निकाल लिया है और ये इंडिकेटर दोस्तों sulphuric एसिड के अंदर डूबा रहता है। चूँकि बैटरी के अंदर sulphuric एसिड होता है तो इस इंडिकेटर के अंदर क्या है, तीन इंडिकेटर लगे हुए हैं जो कि रेड, वाइट और ग्रीन कलर के हैं। दोस्तों जैसे जैसे बैटरी में डिजिटल वाटर कम होता है ये इंडिकेटर दोस्तों नीचे की तरफ चले जाता है और उस दौरान हमें रेड कलर का इंडिकेटर दिखाई देता है। आप ऊपर से देखेंगे, जैसे कि दोस्तों इस समय देखिए हमें रेड कलर का इंडिकेटर दिखाई दे रहा है। डिजिटल वाटर कम होने की कंडीशन में रेड कलर का सिंबल और बैटरी अगर दो, दोस्तों डिस्चार्ज है तो हमें वाइट कलर का सिंबल दिखाई देता है।
और दोस्तों ग्रीन कलर का सिंबल तब दिखाई देता है जब हमारा डिजिटल वाटर पूरा है और बैटरी भी हमारी फुल चार्ज है।
आप दोस्तों इसको इंडिकेटर को ध्यान से देखिएगा और मैं इस इंडिकेटर को बैटरी के अंदर डालता हूं तो देखिए दोस्तों इसका कैसे कलर चेंज होता है। दोस्तों अभी ये रेड कलर का है और जब मैं इसको बैटरी के अंदर डालता हूँ देखिए दोस्तों, ये वाइट कलर का हो गया। इसका कलर दोस्तों वाइट हो जाता है।
क्योंकि इस समय हमारी बैटरी डिस्चार्ज है।
दोस्तों, जब हम इस बैटरी को पूरा चार्ज करेंगे तो ये हमारा ग्रीन कलर का सिंबल हो जाएगा। दोस्तों, हम इस बैटरी की एक बार वोल्टेज चेक करके देखते हैं।
कि ये कितनी चार्ज है।
दोस्तों, इस समय बैटरी का जो वोल्टेज लेवल है वो 11.51।
इसका मतलब हमारी बैटरी अभी डिस्चार्ज है।
वास्तव में जो बैटरी का वोल्टेज लेवल है वो 12 से ऊपर होना चाहिए। तो दोस्तों, ये सारे इंडिकेटर के बारे में आपको पता लग ही गया होगा। दोस्तों, अगर वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करना और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। Thanks for watching. जय हिंद, जय भारत।